कद छोटा ख्वाहिश नहीं, समाजवादी पार्टी से टिकट मांग रहे ढाई फीट के नेताजी, उनके हौसले काफी बुलंद हैं। ऐसे नेता के लिए एक Like तो बनता ही है। uttar-pradesh चुनाव में दावेदारी के लिए प्रदेश भर के नेता लखनऊ की दौड़ लगा रहे हैं। पार्टी दफ्तरों के बाहर टिकट चाहने वालों की लंबी लाइनें हैं तो कई बड़े नेताओं की चौखट पर डेरा डाल चुके हैं। समाजवादी पार्टी से टिकट मांगने पहुंचे एक ऐसे उम्मीदवार ने सबका ध्यान खींचा। वजह है उनका कद। सपा के इस नेता का कद भले ही महज ढाई फुट हो, लेकिन उनके हौसले काफी बुलंद हैं। बरेली के प्रमोद कुमार सपा से टिकट लेने के लिए आवेदन कर रहे हैं और वो akhilesh yadav से मिलने के लिए लखनऊ पहुंचे। ए बी पी न्यूज की एक रिपोर्ट के मुताबिक बरेली के रहने वाले प्रमोद ने कहा कि सपा से अठारह साल पुराने नेता हैं वो और दो हज़ार तीन में उन्होंने पार्टी की सदस्यता ली थी। एम ए और एल एल बी कर चुके प्रमोद पेशे से वकील हैं। उन्होंने कहा कि दो हज़ार तीन में समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव और उनकी नीतियों से प्रभावित होकर सपा ज्वाइन की थी। उन्होंने कहा कि पार्टी के लिए मैंने अठारह साल से काम कर रहा हूं और pramod-yadav ने कहा कि सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने तीन साल पहले उन्हें बिथरी चैनपुर विधानसभा का प्रभारी बनाया था और वो बखूबी इस जिम्मेदारी को निभा रहे हैं। उन्होंने कहा कि akhilesh yadav जी ने मुझे तीन साल पहले एक सौ तेईस बिथरी चैनपुर विधानसभा क्षेत्र बरेली का प्रभारी बनाया था। तब से मैं क्षेत्र में लगातार काम कर रहा हूं। मैंने पिछले साल पच्चीस जनवरी को ही टिकट के लिए आवेदन दिया था। akhilesh yadav जी मेरे आवेदन पर जो फैसला लेंगे वो मुझे मंजूर होगा। तो इन छोटे से नेताजी के बारे में आपकी क्या राय है, नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।